Hello friends, welcome to my channel GK Current Affairs circle. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। सीआरपी पैरामेडिकल स्टाफ के लिए मैं काफ़ी ट्रेड का क्वेश्चंस ला चुका हूँ जो safai Karamchari से रिलेटेड है। आप अगर नहीं देखे हैं ये वीडियो, अभी पहली बार देख रहे हैं, तो इससे पहले जितने भी वीडियो आप देख सकते हैं जिसमें काफ़ी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का पीडीएफ और या पिछले वीडियो का पीडीएफ आप लेना चाहते हैं तो Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया है। वहाँ से जाके आप वहाँ पे पीडीएफ, मैं डेली एक एक पीडीएफ डालूंगा, वहाँ से जाके आप उस पीडीएफ को ले सकते हैं। तो चलिए इस क्वेश्चंस में टोटल मैं डिस्कस करने वाला हूँ, टोटल चौदह क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाला हूँ, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाला है आपके एग्जाम के लिए, जो कि trade questions है। तो इससे पहले अगर मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें आप तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करें, ताकि इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए देखते हैं कि आज का पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। आज का पहला क्वेश्चन यहाँ दिया है, what is the single most effective way to prevent the transmission of diseases, यानी रोग के संक्रमण को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका क्या है। इस चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। पहला ऑप तरीका दिया हुआ है एंटीबायोटिक, बी दिया है hand washing with water only, यानी केवल पानी से हाथ धोना। ऑप्शन सी दिया है hand washing with soap and water, यानी साबुन और पानी से हाथ धोना। और ऑप्शन डी दिया है नो वे, यानी कतई कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रोग को संक्रमण को रोकने के लिए, जो संक्रमण मतलब होता है ज़्यादातर फैलता है एक दूसरे से, रोकने का सबसे प्रभावी तरीका जो होता है क्या है। तो ऑप्शन सी आप देख सकते हैं कि hand washing with soap and water, यानी साबुन और पानी से अगर आप रेगुलर हाथ धोते रहते हैं तो आपको संक्रमण होने से बच सकते हैं। तो ये ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेकेंड नंबर। इस सेकेंड नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया है कि which which following chemical which is following chemical not found in human urine, यानी नीचे दिया गया जो ऑप्शन है कौन सी रासायनिक पदार्थ मानव मूत्र में नहीं मिलता है। जो मानव मूत्र होता है उनमें कौन सा रासायनिक पदार्थ यानी केमिकल नहीं पाया जाता है। तो ऑप्शन ए देख सकते हैं कि सोडियम दिया हुआ है, ऑप्शन बी है सो option B potassium, sorry Hindi में यहाँ पे पोटेशियम लिख लीजिएगा, पोटेशियम, यहाँ पे हिंदी टाइपिंग मिस्टेक है तो पोटेशियम आप लिख लीजिएगा। ऑप्शन सी है सिलिकॉन, ऑप्शन डी है कैल्शियम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ऑप्शन सी यहाँ पे सिलिकॉन है, यानी सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम सभी मानव मूत्र में पाया जाता है, पर सिलिकॉन नहीं पाया जाता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो गया। यहाँ बोला है नहीं पाया जाता तो ऑप्शन सी सिलिकॉन नहीं पाया जाता है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी थर्ड नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया है कि at least how many times should be should one wash teeth, मतलब कम से कम कितनी बार दांत धोना चाहिए। ऐसे तो रेगुलरली एक ही बार धोते हैं लोग, पर यहाँ पे इस क्वेश्चंस के हिसाब से आपको देना है यहाँ पे कि यहाँ पर आंसर्स आपका होने वाला है ऑप्शन सी, जो कि बोला है थ्राइस, यानी तीन दिन में तीन बार, यानी एक बार भी धोते हैं लोग, दो बार भी धोते हैं, पर जो एटलीस्ट कम से कम तीन बार धोना चाहिए, ये साइंटिफिक रीज़न है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो गया, आप देख सकते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है इस क्वेश्चन के ऑप्शन के हिसाब से। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है fourth number question, which gas use in LPG cylinder gas leakage for smelling, यानी कौन सी गैस जो एलपीजी गैस सिलेंडर का गैस लीक को समझने के लिए काम आता है। जब भी गैस लीक होता है तो उसमें से कौन सा गैस निकलता है जिससे समझ में आता है कि गैस हमारा लीक हो रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए देख सकते हैं नाइट्रोजन, ऑप्शन बी है हीलियम, ऑप्शन सी है मार्कैप्टन और ऑप्शन डी है आर्गन। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आप देख सकते हैं कि ऑप्शन सी मार्कैप्टन एक गैस है जिससे जब भी आपका लीकेज होता है तो उससे स्मेल आता है, तो वह मार्कैप्टन का स्मेल आता है, तो उससे पता चलता है कि मेरा गैस लीकेज हो रहा है, इससे आप सावधानी बरतते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि मार्के मार्केप्टन यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है फाइव नंबर क्वेश्चन, आप देख सकते हैं कि फाइव नंबर क्वेश्चन में बोला है what is reason for drying your hand after washing them, यानी धोने के बाद अपने हाथों को सुखाने का क्या कारण है। जब भी आप हाथ को धोते हैं तो उसे काफ़ी लोग सुखाना चाहता है, मतलब सुखाने का प्रयास करता है कि जल्द से जल्द सूख जाए हाथ या कुछ भी। तो यहाँ पे ऑप्शन के माध्यम से आपको आंसर्स फाइंड करना है। तो ऑप्शन ए दिया है so that you don't try drip water everywhere, यानी ताकि आप हर जगह पानी ना चूके यानी झाड़े ना। ऑप्शन बी है because germs and bacteria are more easily spread with wet hand, यानी क्योंकि रोगाणु बैक्टीरिया गीले हाथ से अधिक आसानी से फैलते फैले हुए हैं। ऑप्शन सी देख सकते हैं कि your hand are slippery when wet and you will not be able to hold kitchen utensil utensils properly, यानी रूप गीले होने पर आपके हाथ फिसल जाते हैं और रसोई के बर्तन ना रख पाते हैं ठीक से। ऑप्शन डी दिया है ऑल ऑफ एबव, ए सब दिया हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी देख सकते हैं, यहाँ पे सॉरी ऑप्शन बी देख सकते हैं यहाँ पे कि because germs and bacteria are more easily spread with wet hand, यानी क्योंकि रोगाणु और बैक्टीरिया जो होते हैं गीले हाथों से अधिक आसानी से फैलते हैं, इसलिए आप जल्द से जल्द हाथ जब भी हाथ धोते हैं तो उसे हाथ को वेट कर दे, यानी सुखा ले सही से, तो आपको बैक्टीरिया रोगाणु फैलने का कम चांसेस रहता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है which phenyl is create stain in floor, यानी इसमें से कौन सी फिनाइल इस्तेमाल करने से फ्लोर में दाग कर देता है। जब भी आप एक कोई भी यहाँ पे यूज करते हैं, जो ऑप्शन ए है ब्लैक फिनाइल, ऑप्शन बी है ग्रीन फिनाइल, ऑप्शन सी है वाइट फिनाइल, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको फिनाइल कौन सा है जो आप जब भी इस्तेमाल करते हैं तो आपको फ्लोर में या सरफेस पे आपको दाग दिखता है। तो ऑप्शन ए आप देख सकते हैं जो ब्लैक फिनाइल है ये आप जब भी यूज़ करते हैं तो सावधानी बरतना चाहिए, उससे होता है कि आपका फ्लोर में दाग पकड़ लेता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है seven number, which of following is true about bacteria, यानी बैक्टीरिया के बारे में इन ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट दिया हुआ है। तो ऑप्शन ए देख सकते हैं कि bacteria multiplies and grows faster in warm environment, यानी जीवाणु फैलते फूलते और गर्म वातावरण में तेज़ी से बढ़ते हैं। ऑप्शन बी देख सकते हैं कि bacteria needs air to survive, यानी बैक्टीरिया को जीवित रहने के लिए हवा की ज़रूरत है। ऑप्शन सी देख सकते हैं कि every type of bacteria can give people food poisoning, यानी प्रत्येक प्रकार के बैक्टीरिया लोगों के विषाक्तता का कारण बन सकता है। ऑप्शन डी देख सकते हैं by freezing food you can kill bacteria, भोजन को फ्रीज करते आप बैक्टीरिया को मार सकते हैं। तो यहाँ पे आप चारों ऑप्शन पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेवन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन ए आपको देख सकते हैं कि bacteria multiply and grow faster in one environment, यानी जीवाणु पिलते फूलते और गर्म वातावरण वातावरण में तेजी से बढ़ते हैं, यानी ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है, बाकी गलत है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो गया सेवन नंबर क्वेश्चन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है eight number question, which is not a green house gas, इसमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस के अंतर्गत नहीं आता है। यहाँ पर ऑप्शन ए दिया है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन बी दिया है नाइट्रोजन, ऑप्शन सी दिया है मीथेन, ऑप्शन डी दिया है नाइट्रोस ऑक्साइड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ग्रीन हाउस गैस होता है उसमें उसमें सिर्फ नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा होने के कारण ये नष्ट हो जाती है, इसलिए यहाँ पे नाइट्रोजन नहीं रहता है, बल्कि यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रोस ऑक्साइड देखने को मिलेगा ग्रीन हाउस गैसेस में। तो नाइट्रोजन यहाँ पे नहीं रहता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया, क्योंकि यहाँ पे बोला है ग्रीन हाउस में गैस नहीं रहता, कौन सा गैस नहीं रहता अंतर्गत, तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है nine number question, which of the following does bacteria need to assist it to grow and multiply, यानी निम्नलिखित में से कौन सा बैक्टीरिया को बढ़ने और गुणा करने के लिए सहायता की आवश्यकता है। यानी ऑप्शन ए दिया है वा, वाटर यानी पानी, ऑप्शन बी भोजन यानी फूड, यानी ऑप्शन सी वा, वार्म टेम्परेचर यानी गर्म तापमान, ऑप्शन डी दिया ऑल ऑफ एबव। तो यहाँ पे आप इस नाइन्थ नंबर क्वेश्चन का आंसर्स देख सकते हैं कि ऑप्शन डी यहाँ ये सभी हो जाएगा। पानी में भी बढ़ावा मिलता है, फूड में भी मिलता है और वार्म टेम्परेचर यानी गर्म तापमान में भी इसका सहायता होता है, बढ़ते और गुना की सहायता प्रदान करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया। तो और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि टेंथ नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, which soda is use special in cooking, यानी इसमें कौन सी सोडा खाना बनाने में इस्तेमाल होता है। तो यहाँ ऑप्शन ये देख सकते हैं कॉस्टिक सोडा, ऑप्शन डी है सोडा ऐश, ऑप्शन सी है सोडियम ऑक्साइड, ऑप्शन डी है बेकिंग सोडा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन टी, ऑप्शन डी जो है बेकिंग सोडा हम लोग खाने में इस्तेमाल करते हैं, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया, क्योंकि बोला गया था कि कौन सा सोडा खाने में इस्तेमाल किया जाता है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन दिया है, how can you tell if food has enough bacteria to cause food poisoning, यानी आप कैसे बता सकते हैं कि भोजन में भोजन के जहर का कारण बैक्टीरिया है या नहीं। आपको ऑप्शन के माध्यम से आंसर्स देना है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए देख सकते हैं इट विल स्मेल या गंध होगा। ऑप्शन बी दिया है you can't it will appear normal, आप नहीं कर सकते हैं यह समा-, सामान्य दिखाई देगा। ऑप्शन सी दिया it will have a different colour, उसका रंग अलग होगा। ऑप्शन डी दिया इट विल टेस्ट डिफरेंट, रूप यह अलग स्वाद होगा। तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं कि इलेवेंथ नंबर क्वेश्चंस का ऑप्शन भी आप फाइंड कर सकते हैं कि बोला है you can't it will appear normal, यानी आप नहीं कह सक-, कर सकते कि यह सामान्य दिखाई देगा। मतलब यहाँ पे जब भी फूड पॉइजनिंग होता है तो उस समय आपको पता चल सकता है कि उसमें नॉर्मल नहीं होने का चांसेस रहता है। वो नॉर्मल भोजन रहने से food poisoning, food, food poisoning का अलग ही रहता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्थ नंबर दिया हुआ है कि what is full form of TDS, the term is use to describe organic and in inorganic matter solution, inorganic matter solution present in, sorry यहाँ पे दिया हुआ है कि twelfth number question what is full form of TDS, the term is use describe organic inorganic matter present in solution. तो यानी टीडीएस की फुल फॉर्म क्या है, जो पानी का जैविक और अजैविक पदार्थ का स्थित सूचित करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टीडीएस का फुल फॉर्म आप देख सकते हैं कि पहला ऑप्शन दिया है total dissolve solidity, option B दिया है total dissolve solid, option C दिया है total dissolve spot, option D दिया है टोटल डिक्रीज सॉलिड। तो यहाँ पे ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन बी, जो कि टोटल दिया है टोटल डिजॉल्व सॉलिड टीडीएस का फुल फॉर्म हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन से आप देखते हैं इस वीडियो का तेरह नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि thirteen number question, washing by hand should, मेरे हाथ धोना चाहिए, ऑप्शन के हिसाब से बताना है। ऑप्शन ए दिया है मोस्टली अवॉइड, ज़्यादातर से बचा। ऑप्शन बी दिया only done when they look dirty, केवल तब किया जा, जा जब वे गंदे दिखते हैं। Option C a habit that I do often, एक आदत है जो मैं अक्सर करता हूँ। ऑप्शन बी डी दिया है नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आप ऑप्शन सी देख सकते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन का कि a habit that I often, एक आदत ही आप हो सकता है जो अक्सर आपको करवाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से और बढ़ नेक्स्ट क्वेश्चन से यहाँ पे दिया हुआ है फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन से बोला है यहाँ पे कि which gas is responsible और भोपाल गैस ट्रेजेडी, इसमें कौन सी गैस जो कि भोपाल गैस हादसा के कारण था। ऑप्शन है सल्फ्यूरिक एसिड, ऑप्शन बी है मिथाइल आइसोसिनेट, ऑप्शन सी है यूरिक एसिड, ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस. यहाँ पे आप जानते हैं कि भोपाल में एक गैस हादसा हुआ था जो कि काफ़ी ही दुखदायक था। तो इसमें कौन सी गैस था जिसके कारण काफ़ी लोग मरे और काफ़ी लोग इंजर हो गए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ऑप्शन बी दिया हुआ है यहाँ पे मिथाइल आइसोसिनेट जो गैस है वो भोपाल गैस ट्रेजेडी में गैस था। तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो गया। आई होप कि ये क्वेश्चंस आपको समझ में आया और समझ में आया तो पीडीएफ ले सकते हैं टेलीग्राम पे, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के मिलता है। आई होप कि आपको समझ में आया। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर पहली बार विजिट करें तो लाइक कीजिएगा। धन्यवाद देखने के लिए।